दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी, तेरी सदा जय हो। धनतेरस में पहन लेना अपने गले में इस पेड़ की जड़ को। भाग्य आपका सातवें आसमान पर होगा। जहां भी जाओगे रुपया पैसा दौलत पीछे पीछे आएगी आपके। दोस्तों, हिंदू धर्म में कई तरह के पौराणिक मान्यताओं को महत्व दिया गया है। कुछ ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो काफी शुभ और पवित्र माने गए हैं, बहुत ही पूजनीय पौधे माने गए हैं, जो कि इन पेड़ पौधों की हम पूजा पाठ भी करते हैं और ये हमारे जीवन में चल रही परेशानी को भी दूर कर देते हैं। खास बात यह है दोस्तों की इन पेड़ पौधों की न सिर्फ लोग पूजा पाठ करते हैं, बल्कि इन पेड़ पौधों से औषधि के रूप में भी प्रयोग करते हैं। ये पैसे को, धन को चुंबक की तरह खींचने का काम भी करते हैं। इनकी जड़ी बूटियां पैसे को खींच लेती है चुंबक की तरह। माता लक्ष्मी जी इन जड़ी बूटियों के स्थान पर स्वयं वास करती हैं और जहां ये जड़ी बूटियां होती हैं, ये औषधि होती हैं, इन पेड़ पौधों की जड़ रखे जाते हैं, वहां माता लक्ष्मी स्वतः ही वास करने चली आती हैं। ये कई प्रकार की बीमारी को भी ठीक करते हैं। वेद पुराण में भी कई प्रकार के पेड़ पौधों का उल्लेख है, जैसे कि तुलसी का पौधा है, लड़ जीरे का पौधा है, पीपल का पौधा है। इनका बहुत ही ज्यादा आध्यात्मिक महत्व होता है। दोस्तों, अगर आपने देखा होगा, कुछ महिलाएं पीपल वृक्ष की पूजा करती हैं और साथ ही साथ तुलसी माता की भी पूजा करती हैं। बट सावित्री के दिन जो व्रत रखती हैं माताएं बहनें, वो पीपल वृक्ष, बट वृक्ष की भी पूजा करती हैं। तो कुछ ऐसे अलौकिक चमत्कारिक शक्तियां इसमें विद्यमान रहती हैं, जिनके दम पर कुछ समय में, यानी बहुत ही कम समय में आपको अच्छे परिणाम मिलते हैं। आज हम आप लोगों को धनतेरस के दिन बस ताबीज में भरकर पहन लेना इस पौधे की जड़ को, बंद किस्मत के ताले खुल जाएंगे। दोस्तों, इस वीडियो में सारी जानकारी बताऊंगा, इसलिए वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना। धनतेरस का जो समय होता है, ये माता लक्ष्मी धन्वंतरी भगवान कुबेर जी का दिन होता है। धनतेरस के दिन स्वयं धन्वंतरी भगवान अमृत का कलश लेकर समुद्र मंथन से उत्पन्न हुए थे, इसलिए ये औषधि के देव गुरु माने गए हैं, वैद्यों के देव गुरु माने गए हैं। इस दिन माता लक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं, आशीर्वाद मुद्रा में रहती हैं, इसलिए इस उपाय को करने से चूकना मत, क्योंकि ऐसा समय साल में सिर्फ एक बार आता है। तो दोस्तों, अगर आप करोड़पति बनना चाहते हैं, रिद्धि सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, शुभ एवं लाभ को प्राप्त करना चाहते हैं, धन धान की कामना चाहते हैं, धन से समृद्धि होना चाहते हैं, आरोग्य की प्राप्ति करना चाहते हैं, अगर चाहते हैं आप कि आपके जीवन से दुर्भाग्य दूर हो जाए, कीर्ति यश की प्राप्ति हो, शांति की प्राप्ति हो, मान सम्मान की प्राप्ति हो, तो आप एकदम सही वीडियो में आए हैं, क्योंकि आज हम वह जानकारी आपको बताएँगे जो आपको कहीं दूसरे किसी भी के वीडियो में नहीं मिलेगी। इसलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा अवश्य देखना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों, एक छोटी सी विनती ज़रूर है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और दोस्तों, आप अपनी राशि का भी नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा। आपके राशि के अनुसार कौन से पौधे की जड़ आपको धनतेरस और दीपावली के दिन आपको धारण करना है, राशि के अनुसार हम आपके कमेंट में रिप्लाई में आकर बता देंगे, जिससे आपको बहुत लाभ होगा। तो कमेंट में अपनी राशि का नाम ज़रूर लिख दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को लाइक करते हुए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस जड़ के बहुत ही चमत्कारिक फ़ायदे होते हैं। इसको धारण करने से जितने भी मैंने लाभ इस वीडियो में बताए हैं, वे सारे लाभ आपको मिलेंगे। पेड़ पौधे बहुत ही ज़्यादा चमत्कारिक शक्तियाँ होती हैं, आप माने या ना माने। हमने अपने जीवन काल में कई बार औषधि के प्रयोग करके इन पेड़ पौधे के द्वारा कई गरीबों को, निर्धन को भी अमीर बना दिया है। स्वयं हमने भी ये ये उपाय किया है और आज हम भगवान की कृपा से एक बेहतर स्थिति में, इसलिए अगर आप कई रोग से पीड़ित हैं, समस्याओं से पीड़ित हैं, धन से पीड़ित हैं या फिर खर्चे ज़्यादा, आमदनी कम, तो फिर आप ये उपाय ज़रूर कर लीजिएगा। चुटकियों में आपकी समस्या समाप्त हो जाएगी, क्योंकि इन पेड़ पौधे में स्वयं धन्वंतरी भगवान कुबेर जी और माता लक्ष्मी जी वास करते हैं। धार्मिक दृष्टि से अगर बात की जाए तो ये पेड़ पौधे बहुत ही फ़ायदा पहुँचाने का काम करते हैं। तो सर्वप्रथम आपको धनतेरस के दिन इन पेड़ पौधों की जड़ को लेकर आना है। दोस्तों, आइए ये भी जान लेते हैं कि इस बार धनतेरस का दिन किस दिन पड़ेगा। दोस्तों, साल 2024 में धनतेरस का पावन पर्व 29 अक्टूबर 2024 दिन मंगलवार को है। इस दिन आप खरीदारी कर सकते हैं। दोपहर अभिजीत मुहूर्त धनतेरस के दिन ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के चौबीस मिनट तक का समय रहेगा। आप इसमें खरीदे तो और भी उत उत्तम रहेगा। हालाँकि पूरे दिन है, धनतेरस का समय खरीदारी कर सकते हैं। धनतेरस के दिन आप कोई भी सोने चांदी से संबंधित या फिर पीतल के बर्तन खरीद सकते हैं। कोई धातु की बनी चीज आप खरीद कर ले आ सकते हैं। इस दिन माता लक्ष्मी से संबंधित कोई भी चीज अगर अपने घर पर लेकर आते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, धनतेरस के दिन ही आपको ये उपाय करना है, जो उपाय हम आपको बताएँगे, क्योंकि धनतेरस के दिन उन मुहूर्तों में है, यानी कोई भी चीज अच्छे हो जाती है जो कभी जिनका नाश नहीं होता, वो आपको तेरह गुना ज्यादा वृद्धि करके देता है। धनतेरस एक ऐसा दिन होता है। महँगे रत्न, महँगे चीजें पहनने की बजाय अगर आप इन पेड़ पौधों की जड़ को धनतेरस के दिन धारण करते हैं तो आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे, रिजल्ट बहुत ही बेहतर मिलेंगे। दोस्तों, हर चीज में मिलावट होती है, लेकिन जड़ों में मिलावट नहीं होती है।
याद रखिएगा, आपको हर कोई बेवकूफ़ बना सकता है, लेकिन पेड़ पौधों की जड़ में कोई भी आपको बेवकूफ़ नहीं बनाएगा, क्योंकि आप स्वयं अपने हाथों से उखाड़ कर लाएँगे और पहनेंगे तो ये हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत आपको लाभ देगा। तेरह गुना धन में वृद्धि करेगा, हर चीज में तेरह गुना। अगर आप एक गाड़ी है तो तेरह गाड़ियों के मालिक बन जाओगे। अब आप हर चीज में तेरह गुना आपका बढ़ेगा, सोच लीजिएगा। तो फायदा आपका है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों माता लक्ष्मी जी को मत भूलिएगा, कमेंट में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखते चलिएगा। दोस्तों सर्वप्रथम तो इन पेड़ पौधे की जड़ को आपको धनतेरस के दिन लेकर आना है और माता लक्ष्मी जी के प्रतिमा के सामने आपको रख देना है और इसकी पूजा पाठ करके इसमें गंगा जल छिड़क के इसमें थोड़ा कुमकुम लगा के और फिर आपको शाम के समय पूजा पाठ करने के बाद आप इस दिन कुबेर जी की, धन्वंतरी भगवान की पूजा करके फिर माता लक्ष्मी जी की पूजा करके इसे चांदी की ताबीज में भरकर आपको पहनना है। चांदी की ताबीज आप मार्केट से भी इस दिन लेकर आ सकते हैं, क्योंकि चांदी काफी शुभ होती है। दोस्तों चांदी का नहीं है तो आप तांबे या पीतल की ताबीज भी बनाकर उसमें पहन सकते हैं इस जड़ को। दोस्तों ये जानकारी बहुत ही पावरफुल और कोई ए, कई महत्वपूर्ण मंगलकारी जानकारी है, कोई नहीं बताएगा, लाखों रुपए खर्च कर देंगे लेकिन कोई बताने वाला नहीं मिलेगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। दोस्तों आइए जानते हैं, सर्वप्रथम तो आपको लड़जीरे पौधे की जड़ को लेकर आना है। लड़जीरा, इसको लड़जीरा भी कहते हैं, आप हमारे वीडियो में देख लीजिए। और इसको कुछ लोग अपमार्ग बोलते हैं, कुछ लोग इसे चिड़चिड़ा के नाम से जानते हैं, अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग नाम से जानते हैं। इसके बीज उल्टे होते हैं, सारे पौधे के बीज सीधे उगते हैं लेकिन इसके बीज उल्टे होते हैं, इसलिए इसे अपमार्ग कहा गया है। अर्थात यह दुनिया से उल्टा चलने वाला एक पौधा है। संत महात्मा लोग सबसे ज्यादा इसका प्रयोग करते हैं। दोस्तों अपमार्ग यानी लड़जीरा जो चिड़चिड़ा होता है, इसके बीज के खीर बनाकर अगर खाया जाए तो बहुत ही शुभ होता है। तो क्या करना है, धनतेरस के दिन आपको लड़जीरा यानी चिड़चिड़ा अपमार्ग की जड़ लेकर आना है और जड़ को आप एक लाल कपड़े में आपको रख देना है। इसमें थोड़े से कुमकुम लगा देना है, थोड़े से गंगा जल छिड़क के, और इसमें एक लाल पुष्प रख दें, जैसे कि लाल पुष्प गुड़हल का मिल जाए या गुलाब का। और फिर आप इसे माता लक्ष्मी जी, कुबेर जी, धन्वंतरी भगवान के सामने रख दें और इसके सामने एक दीपक जला दें धनवन-, धनतेरस की रात में। और फिर जब दीपक बुझ जाए तो आप इस जड़ को अपने यानी जड़ की जो पोटली है इसे ले जाकर आप अपने धन पेटी पे रख दें, इसे अपने अलमारी पे रख दें, धन स्थान पर, पूजा स्थान पर रख दें। दोस्तों दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, जीवन में कभी भी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ेगा। जब तक ये जड़ आपके घर में रहेगी आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे। अगले क्रम में आता है दोस्तों गूलर पौधे की जड़, अगर गूलर पौधे की जड़ आपको मिल जाए तो सोने पे सुहागा। दोस्तों, ये आपके घर के आसपास मिल जाएगा। धनतेरस के दिन आपको क्या करना है, आपको एक दीपक लेकर जाना है और गूलर पेड़ के सामने रखकर तीन बार परिक्रमा करके उसकी जड़ जड़ खोद लेना है। जड़ को खोद कर लेकर आना है और इसे लाल कपड़े में लपेट कर आप इसे माता लक्ष्मी जी के सामने रख दें और एक दीपक जला दें और फिर आप माता लक्ष्मी जी की पूजा करें, कुबेर जी की, धनवंतरी भगवान की पूजा करें और ये जब दीपक बुझ जाए तो फिर आप वही क्रम करिएगा, यानी कि आप इस गूलर की जड़ को अपने धन पेटी स्थान पे, अलमारी पे रख दें। अगर आप चाहें दोस्तों तो जो मैं जड़ बताऊंगा इन्हें एक साथ सारी जड़ों को एक साथ भी कर सकते हैं। पहले आप पौधे की जड़ को जान लीजिए कि कौन कौन से पौधे की जड़ को लेकर आना है। तो दोस्तों गूलर की जड़ को भी लेकर आना है। साथ ही दोस्तों धन को चुंबक की तरह खींचने का काम तुलसी की जड़ भी करती है, इसलिए तुलसी की जड़ अगर धनतेरस के दिन आप अपने धन स्थान पर रखते हैं ले आकर तो बहुत ही शुभ और पवित्र होती है, क्योंकि तुलसी में स्वयं माता लक्ष्मी वास करती हैं। तो तुलसी की जड़ जरूर लेकर आएं, इसे माता लक्ष्मी के सामने रख दें और इसे लाल कपड़े में लपेटकर आप अपने धन पेटी पर रख दें। आप दोस्तों माने या ना माने, ये ऐसे उपाय हैं, अगर इन्हें आप कर लें तो आपको नौ ग्रहों का साथ मिलेगा, तैंतीस करोड़ देवी देवता आपसे खुश हो जाएंगे, साक्षात माता लक्ष्मी धनवंतरी भगवान कुबेर जी भी प्रसन्न हो जाएंगे। और जब कुबेर जी प्रसन्न हो जाए, माता लक्ष्मी जी प्रसन्न हो जाए, तो फिर धन की दिक्कत नहीं होती है। आप जरूर ये उपाय करें। तो आप चाहें तो सारे जो मैंने पेड़ पौधे बताए इनकी सारी पेड़ पौधों की जड़ लेकर आ सकते हैं या फिर इनमें से किसी एक जड़ को भी लेकर आ सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखिएगा।